हेलो भाई लोगों क्याल चाल यार कभी कुछ भी हाई हेलो कर लिया करो आज बात करते हैं मुकेश अमबानी की देशवक्ति की अरे भाई यार कहा जा रहे हो भी इंटरसिंग बाते रहागी सुनते जाओ अमबानी बाबा ने दुश्मन देश चीन को 30 करोड जियो फोन सैट बनाने की देशवक्ति वाला ओडर दिया है रिलाइंस जियो 10-10 करोड करके 3 बार जियो सैट मंगाएगी और मेड इन इंडिया की चाप लगागे हमारे देश वासियों को 1500 रुपे की security deposit से इस्तमाल करने देगी पर बेचेगी नहीं जब विकरी नहीं तो 28% GST भी नहीं मतलब 10 करोड की एक खेप में 1500 पर 30 सैट पर 28% GST के हिसाब से देश का 4200 करोड रुपे के tax का क्यूना कुल मिलाकर 30 करोड हेंड सेट पर 1,26,000 करोड रुपे की सीधी चोट सरकार पर अब हाई लिवल की बाते हमारे भारतियों को समझ नहीं आती पिचारे भोले हैं ना अब लग जाएंगे जियो फोन करीदने लाइन में नोट बंदी के टाइम लाइन बिचारे बहुत से लोगी मौत हो गती अब देखते भगवान को प्यारे कितने होते हैं दूसरी बात जियो सिक्योरिटी डिपोजिट के पंदरा सोतो तीन साल के अंदर वापस लोटा देगी पर अपना फोन वापस नहीं लेगी कभी सोचा है क्यों क्योंकि कमपनी 10 करोड फोनों की परचेजिंग अकाउंट्स में नहीं दिखाएगी ना ही इनको ट्रेडिंग स्टोक में लेगी बलकि 15 लाख करोड का खरचा अकाउंट्स में दिखाएगी प्रमोशन के नाम पे जितना खर्चा दिखाएगी तो उतनी कमाई में से कम हो जाएगा और income tax लगबग 35% यानि 5 लाग करोड की सीधी बचट होगी दूसरी शब्दों में भारत को 5 लाग करोड का सीधा फटका जबकि जियों का कुछ भी खर्च नहीं होगा और 15 लाग करोड का खर्च दिखाने से 5 लाग करोड income tax पचा और तो और मार्केट पर 3 साल तक किसी का बाप तक नहीं ला सकता बाकि हर सरकार की यही अपील है हमारे देशवासियों से चीन के बने जालर और पिचकारी का भहिशकार गरे और देशबक्त बने जिसे वीडियो अच्छा लगा वो शेयर कर दो और कमेंट भी करीदो यार और जिसे अच्छा नहीं लगा वो जीयो की लाइन में लगो